हाई गाईज आज बात होने वाली है इस टाइम की दो अमेजिंग स्मार्ट वॉच्च के बारे में एक तरफ अपनी कैटेगरी की सबसे पॉपलर वॉच्च तो वहीं दूसरी साइड है सेम कैटेगरी की बेस्ट वॉच्च तो चलिए शुरू करते हैं पर दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें पहले बात करते हैं इस टाइम की सबसे पॉपलर स्मार्ट वॉच्च के बारे में जो है ओनर मैजिक वॉच्च टू इस वॉच्च में दोस्तों आपको सर्कल ओफ 46 mm की ऑल्वेज ओन एमुलेट कलर फुल टेच स्क्रीन दी गई है जिसका रेजोलिशन 454 x 454 है जो नॉर्मल किसी भी वॉच्च से जादा है ये भी दोस्तों एक बज़े है इसका इतना पॉपलर होनी की इसके डायल को 316L stainless steel से बनाए गया है जो जनरली aerospace industry muse होता है जो इसे durable के साथ lightweight भी बनाता है Magic Watch 2 में दोस्तों आपको 15 different sports mode मिलेंगे जिनने आप voice command से activate कर सकते हैं इसके लावा heart rate monitor, true sleep monitoring, smart notification और stress test जैसे feature भी आपको इसमें देखने को मिलेंगे अब next अगर हम इस watch के advanced features की बात करें तो इसमें आपको SPO2 sensor मिल रहा है जो काफी सारी latest smart watches में नहीं मिल रहा है इसके लावा personalized watch faces को option भी है इसमें दोस्तों आपको multi watch faces को option almost हर watch में देखने को मिलेगा पर वो सभी pre install faces होते हैं पर दोस्तों personalized watch faces से आप इसके display पर कोई भी image लागा पाएंगे एक और खास बात है इस watch में दोस्तों जो इस segment की बाकी smart watches में आपको आसानी से नहीं मिलेगी वह दोस्तों इस watch में दिये गए built-in speaker and microphone जिया दोस्तों speaker and microphone आपको हर किसी watch में नहीं मिलने वाले इसकी help से आप direct call attend कर पाएंगे यही कुछ features की वज़े से यह watch इतनी popular है इसके लावा दोस्तों 4GB का built-in storage भी इसमें आपको मिलेगा जिससे आप इस watch में 500 songs से easily store कर सकते हैं और Bluetooth की help से किसी भी device से connect करके play कर सकते हैं 50 meter depth तक यह watch water resistant भी है इसके साथ ही इसमें location tracing के लिए dual satellite positioning system भी मिलेगा और दोस्तों यह watch iOS और Android दोनुई operating system के साथ compatible है अब दोस्तों बैटरी की बात करें तो इसमें आपको 455 mAh की बैटरी मिलेगी जो single charge पे आपको 14 days तक रन कर सकती है अगर दोस्तों आपको यह watch पसंद आ रही है तो इस watch को आप description में दिये हुए link पर जाकर विजिट कर सकते हैं और खरीद भी सकते हैं लेटेक्स शॉपिंग दीज के लिए आप हमारे telegram channel को विजिट कर सकते हैं जिसका link आपको description में मिल जाएगा नेक्स्ट अब हम बात करते हैं हाली में launch हुई latest smartwatch की जिसे इस segment की best smartwatch भी का जा रहा है जो है huami amazfit stratos 3 यह के sports smartwatch है दोस्तों इसमें आपको 34 mm की IPS TFT circular full touch display दिस्पे दी गई है जो gorilla glass CK protection के साथ आती है इसके साथ ही इसकी screen पे आपको anti fingerprint coating भी दी गई है इसकी body को भी दोस्तों 316L stainless steel से बनाए गया है इसलिए यह भी काफी strong build के साथ lightened weight है अब इसके star feature की बात करते हैं जो है इसमें दिये गए 80 sports mode येस 80 sports mode इतने sports mode अभी तक किसी भी smartwatch में नहीं दिये गए है इसलिए professional sports persons या sports lovers के लिए ये watch एक बहुत ही अच्छा option हो सकती है दोस्तों इस watch में आपको first beat algorithm मिल रहा है जो आपके fitness data को analyze करता है first beat के बारे में थोड़ा आपको बता देते हैं दोस्तों तो first beat का algorithm वर्ल्ड में best माना जाता है इस तरह के data को process करने के लिए पर Stratos 3 first watch नहीं है जिसमें ये algo यूज हुआ है कुछ expensive watches जैसे Amazfit Aries और Casio G-Shock H1000 में भी इसका algo यूज हुआ है पर हाली में Garbin जो third biggest smart watch manufacturer है उसमें first beat company को acquire कर लिया है ओके back to the topic इसके लावा इसमें आपको सारे activity tracker भी मिल जाएंगे जैसे calorie count, step count, heart rate monitor, sleep monitor वगरा Amazfit Stratos 3 में दोस्तों positioning accuracy के लिए Sony की GNSS chip का यूज किया गया है जो almost 70 hours तक continuously operate की जा सकती है GNSS के बारे में थोड़ा बता देते हैं दोस्तों आपको GNSS यानि Global Navigation Satellite System ये 4 sets of satellites का यूज करती है location की accuracy को increase करने के लिए इसमें America के GPS, Russia के GLONASS, Europe की Galileo और China के Video Positioning System का यूज किया जाता है ये सभी मिलके बहुत ही accurate position आपको बताते हैं इनी features की वज़े से ये one of the best sports smart watch है दोस्तों इस segment की बाकी smart watches में आपको जनरली GPS with GLONASS ही मिलता है पर आपको यहाँ पर GNSS मिल रहा है बाकी इसमें आपको दोस्तों 2GB का storage मिल रहा है जिसमें आप 500 songs सक easily store कर सकते हैं और connectivity के लिए Wi-Fi और Bluetooth भी supported है आपके smart phone के भी सारे notification ये watch support करती है जो बहुत ही common feature है ये watch दोस्तों Android और iOS दोनोई operating system के साथ compatible है इसके साथ ही ये watch 580M certified भी है तो ये 50m depth देक water resist कर सकती है अब दोस्तों इसकी battery की बात कर लेते हैं तो इसमें आपको lithium and batteries दी जा रही है जो दो घंटे में full charge हो जाती है और 7 days का backup 80 sports mode पे दे देती है और 14 days का backup 11 selected sports mode पे दे देती है इन जनरल ये काफी अच्छा backup दे देती है अगर आपको फिरेंट ये watch पसंद आए तो इस watch को आप description में दिये गए link परदा का visit कर सकते हैं और खरीद भी सकते हैं दोस्तों हमने दो नई watches के specifications को discuss किया है अब depend आप पर करता है आपके लिए कौनसी बहुत ज़्यादा बैटर है गाइस आपको वीडियो पसंद आया हो और कुछ नया पता लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलें थैंक्यू पर वाचिंग दिस वीडियो